प्लेवर बिजनस ओनर, फॉरेवर लिविंग प्रोडेक्ट्स की कमपनी पॉलिसी विडियो सीरीज के नए विडियो में आपका स्वागत है दोस्तों अगर आपने पहले के विडियोस नहीं देखे हैं, तो इस विडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेइलिस्ट का लिंक मिल जाएगा पूरे प्लेइलिस्ट को आप स्टार्टिंग से देखे, तभी आपको आगे के विडियोज और अच्छे से समझ में आएंगे Company Policy Last Update, August 2022 ये Company Policy का दूसरे चेप्टर का ही भाग है Important Definitions यानि महत्वपूर्ण परेभाश आए Cooling of Period Direct Selling Niamo के Clause 3.1b के अनसार Cooling of Period का मतलब Preferred Customer, FBO को अपने समझोते यानि Joining Agreement को रद करने के लिए दिया गया समय है जो उसने Direct Selling में भाग लेने के लिए किया है Join होने की तारीक से 30 दिनों की अवधी तक Preferred Customer, FBO के लिए Cooling of Period माना जाएगा इस Cooling of Period के दौरान वह Company के साथ की अपने Joining Agreement को रद कर सकता है या रद कर सकती है इस Cooling of Period के दौरान Preferred Customer, FBO किसी भी पुर्ण विक्रिय योग्य उप्योग करने योग्य उत्पात को वापस कर सकता है जो अच्छी स्थिती में है और Company Policy तहट उलिखित स्वैच्शिक समापती यानि Voluntary Termination का विकल्प चुनकर Company की Buy Back नीती के अनुसार पूर्ण धनवापसी यानि Full Refund प्राप्त कर सकता है Chairman Bonus Manager यानि CBM एक FBO जो वार्षिक Chairman Bonus प्राप्त करने के लिए योग्य है उसे Chairman Bonus Manager कहा जाता है Chairman Bonus Manager Lines यानि CBM Lines, Chairman Bonus Qualifier करे हुए Managers जिनको FBO ने Sponsor की हुए Lines में से है उन्हे Chairman Bonus Manager Lines कहा जाता है Domestic Domestic यानि FBO के उसके अपने देश से संबंधित जिस देश से उसने अपनी जोइनिंग की है मान लीजिए आपने इंडिया से जोइनिंग की है तो इंडिया आपके लिए Domestic हुआ Downline Downline यानि Nichely Team के सभी FBO भले ही कितनी पीरिया नीचे हो Direct Selling Direct Selling नियमों के अनुसार Direct Selling का अर्थ स्थाय रिटेल स्थान यानि दुकान या शोरूम के अलावा विक्रेताओं के एक Network के माध्यम से उत्पादों या सेवाओं का विपनन यानि Marketing, वित्रण यानि Distribution और विक्री है Direct Selling Entity Direct Selling नियमों के नियम 3D के अनुसार Direct Selling Entity का आर्थ है Principal Entity जो Direct Seller's के माध्यम से सामान या सेवाओं बेचती है या बेचने की पेशकश करती है लेकिन इसमें ऐसी Entity शामिल नहीं है जो Pyramid Scheme या Money Circulation योजना में लगी हुई हो Eagle Manager एक Manager जिसने Eagle Manager का दरजा हासिल किया है वो है Eagle Manager पूर्ण विराम Eagle Manager Lines FBO की Sponsor की हुई Linesों में से Eagle Managers लेवल को प्राप्त कर चुके Managers की Lines को Eagle Manager Lines कहा जाता है Earned Incentive या Forever to Drive यह एक प्रोचसाहन कार्यक्रम है जिसमें योग या Forever Business ओना को 36 महीने की अवधी के लिए अतिरिक्त भुक्तान किया जाता है Earned Trip दो व्यक्तियों के लिए एक यात्रा पुरसकार FBO को प्रस्तुत किया जाता है जो Marketing Plan के Incentive Program में से प्राप्त करता है Gem Manager एक मैनेजर जिसने अपनी टीम में कम से कम पहली पीडी यानि फर्स्ट जनरेशन में कम से कम 9 मैनेजर या अपनी टीम में कम से कम 6 Eagle Manager Lines को Develop किया हो उसे Gem Manager कहा जाता है Forever Business Owner यानि FBO Forever Living Marketing Plan के साथ स्वतंत्र व्यफसाय संचालित करने वाले व्यक्तियों के लिए किये गए सभी संदर्भों के लिए कानूनी के साथ-साथ सम्विदात्मक आवशक्ताओं के लिए 14 फरवरी 2015 से Distributor शब्द को Forever Business Owner शब्द से बदल दिया गया है Forever Business Owner शब्द कंपनी की नीती के साथ-साथ Distributor के रूप में व्यक्ति द्वारा हस्ताक्षरित, Distributor Application फॉर्म के सभी पूर्व अनुबंदित बाध्यकारी खंडों के लिए लागू हो गया है इस संदर्भ के लिए अन्य सभी दायत्व समान रहेंगे कोई भी भारतिय निवासी जिसकी आयू 18 वर्षियाउस से अधिक है जिसका नाम Forever Business Owner एप्लिकेशन पर दिखाई देता है जिसे कंपनी द्वारा स्वीकार किया गया है जिसने किसी लगातार दो महीनों के भीतर दो सीसी के उतपाद खरीदे है वो थौक योग्य यानि होलसेल क्वोलिफाइड है और वो थौक मूल्य यानि बोनस वीकैप मूल्य से 30 प्रतिशत तक के डिसकाउंट प्राप्त करने के लिए योग्य है और मारकेटिंग प्लान के मताबिक उसका जो लेवल है इसके तहट वो अपने व्यक्तिगत खरीदी के बोनस रीकैप मूल्य के 5 प्रतिशत से 18 प्रतिशत तक व्यक्तिगत बोनस के लिए भी योग्य है होलसेल क्वोलिफाइड एफबियो सीधे प्रकाशित थौक मूल्य यानि होलसेल कीमत प्लस टेक्स पर नामित वित्रक से उत्पात खरीदते है फौरेवर बिजनिस होना जो की कमपनी में शामिल होने पर कमपनी का डाइरेक्ट सेलर बन जाता है वह देश जिसमें FBO जोइनिंग करता है और अधिकांश समय निवास करता है इसी देश में FBO को अन्य सभी FLP देशों के लिए अपनी गतिवेदी छूट प्राप्त करने के लिए अरहता प्राप्त करनी चाहिए बोनस शेर चेयर में बोनस के नियमों के अनुसार उत्पन टोटल सी सी जिनका उप्योग बोनस पूल के FBO के हिस्से को निर्धारित करने के लिए किया जाता है Leadership Bonus Qualified यानि LBQ एक मान्यता प्राप्त मैनेजर जो किसी महीने के लिए Leadership Bonus प्राप्त करने के योगे है उसे Leadership Bonus Qualified कहा जाता है Month यानि महीना एक केलेंडर माह यानि एक जनवरी से 31 जनवरी तक अधिक्तम रिटेल मूल्य यानि MRP यह उत्पाद का सभी टैक्स सहित अधिक्तम मूल्य है जिस मूल्य पर एक FBO द्वारा रिटेल ग्राहक को उत्पाद बेचा जा सकता है Operating Company Operating Company यानि प्रशास्निक Company जिसके तहट एक या कई देश बिक्री स्तर की प्रगती, बोनस भुकतान और इंसेंटिव योग्यता की गणना करने के लिए देटाबेस का उप्योग करते है Participating Country यानि भाग लेने वाला देश वो देश जो पिछले कैलेंडर वर्ष के किसी भी तीन महीनों के दोरान कम से कम 3000 CC या पुनह योग्यता प्राप्त करने पर किसी भी दो महीने के लिए 3000 CC का बिजनेस वॉल्यूम किया हो और उस देश का कम से कम एक मैनेजर चेयर में बोनस प्रोग्राम के लिए क्वालिफा दारी या विक्री गतिविधी को Personal Accredited Sales कहा जाता है Preferred Customer ओर ग्राहर जो BRP के उपर 5 प्रतिशत की छूट पर उत्पात खरीदने के लिए कमपनी के साथ जोइनिंग करता है उसे Preferred Customer कहा जाता है Prospect Direct Sailing नियमों के नियम 3-1-H के अनुसार Prospect का अर्थ उस व्यक्ति से है जिसे Direct Sailing द्वारा Direct Sailing Entity में शामिल होने के लिए प्रस्ताव दिया जाता है Qualifying Country यानि भाग लेने योग्यदेश Qualifying Country जिसका उप्योग Chairman Bonus Program के लिए योग्यता के देश के रूप में किया जा रहा है Region यानि क्षेत्र Region यानि वग्षेत्र जिसमें FBO का घर देश स्थित है क्षेत्रों में उत्तरी अमेरिका, लेटिन अमेरिका, अफ्रीका, यूरोप और एशिया शामिल है Re-Sponsored FBO, यानि फिर से जॉइन कराया गया FBO वो FBO, जिसने पिछले 12 महीने की कोई गतिविधी के बाद अपना Sponsor बदल दिया है उसे Re-Sponsored FBO कहा जाता है Retail Customer यानि Retail ग्राहक Retail Customer यानि वह ग्राहक जो अधिकरत चैनलों के माध्यम से FLP उत्पात खरीदता है और उसने Company को भोतिक यानि फिजिकल या डिजिटल रूप से Forever Business Owner Form जमा करके Preferred Customer बनने के लिए अभी तक आवेदन नहीं किया है Saleable Condition यानि विक्री योग्य स्थिति Direct Sailing Niamo के Clause 3.1.J के अनसार विक्री योग्य का मतलब है उत्पात के संबंध में बिना इस्तिमाल किया और Marketing योग्य जो समाप नहीं हुआ है और जो मौसमी, बंद या विशेश प्रचारक सामान नहीं है सामान की ऐसी स्थिति को Saleable Condition यानि विक्री योग्य स्थिति कहा जाता है Sales Level यानि विक्री स्थर, FBO और उसके डाउनलाइन के सयुक्त CC द्वारा प्राप्त, विभिन लेवलों में से कोई भी लेवल जैसे की Assistant Supervisor, Supervisor, Assistant Manager और Manager ये सभी Sales Levels है Sponsor यानि Sponsor या Project एक FBO या Preferred Customer जो व्यक्तिगत रूप से किसी अन्य FBO या Preferred Customer को Sign Up करता है उसे Sponsor कहा जाता है, Appline, FBO की उपर की लाइम में जो FBO या Preferred Customer है उसे Appline कहा जाता है Waiver यानि छूट, वो FBO को पुरस्कृत किया जाता है, जो एक Operating Company में बोनस के लिए अरहता प्राप्त करने के लिए कुछ आवशक्ताओं को पूरा करता है जो अन्य सभी Operating Company में अगले महीने के लिए उन आवशक्ताओं के बदले में स्वीकार किया जाता है Activity Qualification Waiver यानि गतिविधी योगिता चूट, एक FBO जो 4 CC, व्यक्तिगत और पसंदीदा ग्रहक के साथ करके जो अपनी Home Operating Company में सक्रिय है वो अन्य सभी Operating Company में अगले महीने के लिए एक गतिविधी चूट प्राप्त करता है Leadership Bonus Qualification Waiver यानि Leadership Bonus योगिता चूट, एक मानिता प्राप्त मैनेजर जो एक गतिविधी योगिता चूट प्राप्त कर चूट है और चालू महीने के दौरान किसी भी Single Operating Company में Personal, Non-Manager CC, Leadership Bonus आवश्यक्ता को पूरा करता है वो अन्य सभी Operating Company में भी अगले महीने एक Leadership Bonus चूट प्राप्त करेगा Web Store, My Forever India Mobile App और www.allustoreindia.in के माध्यम से आधिकारिक Online Shopping विकल प्लब्ध है Wholesale Qualified यानि थौक योग्य जो FBO, थौक मूल्य यानि Wholesale कीमत पर उत्पात खरीदने का आधिकार प्राप्त कर चुका हो वो FBO, Wholesale Qualified FBO कहा जाता है किसी एक Operating Company में लगातार दो महीनों के भीतर, दो CC खरीदने के बाद Forever Business Owner स्थाई रूप से Wholesale Qualified यानि थौक योग्य होता है Wholesale Price, WHP यानि थौक मूल्य वो मूल्य जिसमें स्थानिय टेक्स शामिल नहीं है जिस मूल्य पर उत्पादों को उस FBO को बेचा जाता है जो थौक योग्य यानि Wholesale Qualified है इस कीमत पर BRP से 30 प्रतिशत की छूट दी गई है तो ये था Company Policy का दूसरा Chapter, Important Definitions I hope कि आपको समझ में आया होगा अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए जब तक समझ में ना आये तब तक देखे चाहे तो आपके Sponsor या Active Appline से पूछे या फिर इस वीडियो में आपका सवाल कॉमेंट करे मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्द रिपलाई कर पाऊंग दोस्तों कैसा लगा यह वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताएगा वीडियो को लाइक जरूर करिएगा इस वीडियो को और Company Policy Series के प्लेलिस्ट को शेर कीजिए अपने सभी टीम मेंबर्स को ताकि वो ज्यादा से ज्यादा सीख सके उनकी टीम को सीखा सके और अपने बिजनेस को बढ़ा सके ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नोटिफिकेशन बेल को ओन कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में जाए हिंग